Okay, welcome to Study Wala। तो फाइनली हम लोग बात करेंगे सॉलिड ज्योमेट्री के ऊपर। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे सॉलिड ज्योमेट्री का इंट्रोडक्शन। फाइनली जो जितने भी लेक्चर्स होंगे सॉलिड ज्योमेट्री के ऊपर वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी उसकी प्लेलिस्ट, या फिर मैं आई बटन में भी डाल दूंगा, आप लोग वहाँ से जाके चेक कर सकते हो। तो हम लोग फाइनली सॉलिड ज्योमेट्री में क्या पढ़ेंगे और किस तरह से पढ़ेंगे वो इस वीडियो पे हम लोग डिस्कस करेंगे। फिर अगली वीडियो में हम लोग बात करेंगे सिंपली इसके जो इस सॉलिड ज्योमेट्री को पढ़ने के लिए जो आप लोग के बेसिक्स हैं वो हम लोग इसकी अगली वीडियो में देखेंगे, और उस वीडियो का नाम होगा बेसिक्स ऑफ सॉलिड ज्योमेट्री। तो फाइनली अभी हम लोग देख लेते हैं कि सॉलिड ज्योमेट्री में हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो इसके जितने भी बेसिक्स होते हैं प्रीलिमिनरी में जितने भी आते हैं वो हम लोग इस वीडियो की पहली वीडियो में डिस्कस करेंगे, और उसके साथ हम लोग पढ़ेंगे the spear. ठीक है, the spear हम लोग उस वीडियो के साथ पढ़ेंगे। यहाँ पर हम लोग दो चीज़ को कवर करेंगे इस वीडियो पर। पहला करेंगे हम लोग पूरा इंट्रोडक्शन प्री प्रीलिमिनरीज में जितना आता है, और यहाँ पर हम लोग प्लस यहाँ पे स्पीयर के ऊपर बात करेंगे। अब स्पीयर में क्या की चीज़ें आ जाती है, इसकी इक्वेशंस आ जाती है और इसके डिफरेंट फॉर्म्स आ जाते हैं। ठीक है, मतलब इस इस वीडियो में हम लोग तीन चीज़ों के ऊपर बात करेंगे, इंट्रोडक्शन, the spear और आप लोगों का equation of sphere in different form, equation of equation of sphere in different forms, okay, in different forms. ठीक है, फिर अब हम लोग इतना हो गया हम लोगों का। अभी हम लोग सॉलिड ज्योमेट्री की बात करें कि सॉलिड ज्योमेट्री के जो कंटेंट है इसमें क्या पढ़ना होता है उसके ऊपर। तो ये हो गया आप लोगों का फर्स्ट वीडियो, पार्ट वन में आप लोग को इतनी चीज़ें अगर चाहिए तो वो मिल जाएंगी। फिर सेकंड पार्ट में, मतलब पार्ट टू जो रहेगा इसका, उसमें हम लोग बात करेंगे plane section of sphere, plane section of plane section of sphere. ठीक है, या इसका सेपरेट वीडियो होगा क्योंकि उसमें कुछ चीज़ सीखने वाली है और इसके जो बेसिक्स हैं वो आप आप लोगों को आगे काम में आएंगे। फिर हम लोग देखेंगे इंटरसेक्शन ऑफ टू स्पीयर। देखो ये पार्ट स्पीयर का ही है, लेकिन क्यों ना एक कॉम्बो वीडियो बना के हम लोग उसको पार्ट पार्ट में डिवाइड कर दें कि आपको भी पढ़ने में मज़ा आए और हम लोगों को भी पढ़ाने में मज़ा आए। तो जो हमारा थर्ड वीडियो रहेगा और थर्ड जो टॉपिक है इसका सॉलिड ज्योमेट्री का, वो है आप लोगों का intersection of intersection of intersection of two sphere. ठीक है, टू स्पीयर इंटरसेक्शन ऑफ। ठीक है, फिर हमारा इसका जो नेक्स्ट टॉपिक रहेगा वो रहेगा इक्वेशन ऑफ सर्कल। इसका सेपरेट वीडियो रहेगा क्योंकि बहुत बड़ा चैप्टर है, यहाँ पे हम लोग सर्कल के ऊपर भी बात करने वाले हैं और इक्वेशन ऑफ सर्कल तो इसका पार्ट ही है सॉलिड ज्योमेट्री का। तो वहाँ पर आप लोगों की जो मैक्सिमम चीज़ें हैं वो कवर हो जाएंगी, वो आप लोगों का एंट्रेंस एग्जामिनेशन में काम आएंगे, एज वेल एज आप लोगों का अगर B.sc के जो पेपर्स होते हैं उसमें तो बहुत बहुत काम आने वाला ही है। ये जितने भी टॉपिक्स है बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर हमारा जो इसके अगला टॉपिक रहेगा वो रहेगा any sphere through the given circle. ठीक है, any sphere any sphere through the given circle, given circle. उसके बाद हमारा रहेगा intersection of sphere and line, ठीक है, intersection of sphere and line. अब ये जो लाइन यहाँ पर वर्ड आ रहा है तो इसको अभी हम लोग समझ लेते हैं। देखो कोई नया नहीं है हम लोगों का, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में हम लोगों ने लाइन और प्लेन जो पढ़ा था वो ही देखेंगे। और मैं आप लोगों को बता दूं, जब हम लोग इसका इंट्रोडक्शन देखेंगे तो यहाँ पर ये चीज़ें को कवर करेंगे कि कितनी चीज़ें हम लोगों ने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में पढ़ चुका है और किन चीज़ों को हम लोग यहाँ पर रिवाइज़ कर रहे हैं। एक्चुअली में तो रिवीजन ही है, लेकिन कुछ नए टॉपिक्स है, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे सॉलिड ज्योमेट्री का कोई ऐसा बिल्कुल पार्ट नहीं था आप लोग को ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में, लेकिन इसके जो टर्म्स है वो आप लोगों को होते हैं, जैसे कि जस्ट लाइक स्पीयर था एक छोटा सा टॉपिक, लाइन था, प्लेन था, तो उसके जो बेसिक्स है उस वीडियो पर हम लोग देखेंगे। फिर हम लोग यहाँ पर देखेंगे टेंजेंट पॉइंट, ठीक है, ये बहुत अच्छा बहुत अच्छा टॉपिक है, इसको हम लोग डिस्कस करेंगे यहाँ पर टेंजेंट पॉइंट। फिर हम लोग बात करेंगे आप लोगों का angle of intersection of two sphere, ठीक है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ इसको angle of, angle of sphere of, angle of intersection of, angle of intersection of two spheres, okay. फिर हमारे जो मेन थ्री टॉपिक्स है वो अभी हम लोग डिस्कस करते हैं। मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पे अभी आप लोगों का इसको इरेज कर देता हूँ, इतने में हो जाएगा। ओके, इतने में, ओके, इसको भी इरेज कर देते हैं, ओके, तो इसको भी इरेज कर ही देते हैं, ओके। तो अब हमारा जो आप लोगों का सॉलिड ज्योमेट्री का जो मेन टॉपिक्स है, सॉलिड ज्योमेट्री के जो आप लोग के यहाँ पे मेन टॉपिक्स है, वो जो तीन टॉपिक्स है उसको अभी हम लोग डिस्कस करेंगे कि हम लोग कैसे कैसे पढ़ने वाले हैं। तो जो सेपरेट वीडियो होगा the cone का, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये सॉलिड ज्योमेट्री का, इसीलिए इस, इस टॉपिक को हम लोग पूरे पूरे वीडियो में डिस्कस करेंगे, इसके क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, इसमें कैसे इक्वेशंस होते हैं उन सबको हम लोग इस वीडियो पर डिस्कस करेंगे। तो the cone भी आप लोग को पढ़ना होता है सॉलिड ज्योमेट्री में। फिर आप लोग को पढ़ना है the right, the right circular cone, ठीक है, ये आप लोगों को पढ़ना है। इसकी भी जो इक्वेशन होती है वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे, इसका भी आप लोग का जो सेपरेट वीडियो आप लोग को देखने को मिल जाएगा, पार्ट जिसका जितना भी होगा, पार्ट सिक्स, फाइव, फाइव, सेवन। लेकिन इसकी आप लोग को ये बात रखना है, जो भी वीडियोस होंगी वो अपलोड होंगी सॉलिड ज्योमेट्री के इस प्लेलिस्ट पर, आप लोग को आई बटन में क्लिक करना है या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आप लोगों को उसका वो सब मिल जाएगा। फिर हमारा जो लास्ट टॉपिक है the solid geometry का, वो है the cylinder, ठीक है, the cylinder. अब मैं आप लोग को यहाँ पे कुछ चीज़ें यहाँ पे क्लियर कर देना चाहता हूँ, जैसे कि अगर आप लोग कोई अदर यूनिवर्सिटीज़ के हो तो हो सकता है कि सॉलिड ज्योमेट्री के जो पार्ट है वो आपको अलग वे में हो, मतलब इसके जो आ, क्या नंबरिंग है वो अलग हो, तो साइलेंडर आपको पहले पढ़ाया जाता हो, जब कोन आपको पढ़ाया जाता है। लेकिन अगर आप लोग अगर टॉपिक वाइज अपनी स्टडी कर रहे हो B.sc के लिए और कोई भी एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए कि नो जैम हो गेट हो, तो पर्टिकुलर इस लेक्चर से या फिर इस प्लेलिस्ट से आप लोग उसको पढ़ सकते हो, क्योंकि हम लोग क्या करने वाले हैं, चैप्टर वाइज पढ़ाने वाले हैं। और ये जो टॉपिक्स है वो हायर स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स के लिए, मतलब यहाँ पे अगर आप लोग किसी भी एंट्रेंस एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हो तो वहाँ पर आप लोग को इसका पार्ट मिल जाएगा। और अगर आप लोग B S C M S C कर रहे हो तो वो जो इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं वो हम लोग इस वीडियो पर, इस प्लेलिस्ट पर डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो में हम लोगों ने आप लोगों को समझाने की कोशिश की है कि सॉलिड ज्योमेट्री में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, कैसे पढ़ने वाले हैं। तो जो अगला वीडियो रहेगा वो हमारा रहेगा preliminaries introduction of the sphere और द सॉलिड ज्योमेट्री. तो इस वीडियो में इतना ही, अगली वीडियो में हम लोग फिर मिलेंगे इंट्रोडक्शन के साथ, द स्पीयर के साथ। तो इस चैनल को अगर आप लोग को चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके आप लोग बेल आइकन को भी दबा सकते हो। तो इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में लोग फिर मिलेंगे, जब तक के लिए गुड बाय।